हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आज हम बनाएँगे तरबूज का जूस, एकदम फ्रेश और टेस्टी। तो गर्मी के मौसम की यह बहुत ही फ़ायदेमंद जूस की रेसिपी है। आप भी भयंकर गर्मी से बचने के लिए जूस की इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और एक बार आप बनाकर ज़रूर देखें। आपके बच्चे बड़े सभी लोग आपके यहाँ बहुत ही पसंद से पिएंगे और बहुत आसान है बनाने में इस जूस की रेसिपी को। बहुत बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगता है। तो आप सबसे पहले तरबूज को अच्छी तरह से धोकर उसे कट कर लें और उसके पल्प निकाल लें। तो यहाँ मैंने लिया है एक बड़ा सा तरबूज, इसे धो दो भाग में कट कर लिए हैं और हम इसके और छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। तो आप वीडियो देखकर एक बार ज़रूर ट्राई करें और जूस को एंजॉय करें अपनी फैमिली के साथ। इस तरीके से हमें कट करना है, फिर इसका सारा पल्प हम बाहर कर देंगे। तो आज हम बिना बीज निकाले हुए तरबूज का जूस बनाएंगे। और तरबूज का पल्प निकालने के बाद जो छिलका बचता है उसे आप फेंकें नहीं, इसकी एकदम मस्त टेस्टी बहुत सारी रेसिपी बनती है। तो आप छिलका को रख दें और फिर बाद में कोई रेसिपी इसकी बनाएं। तो यहाँ मैंने सारा पल्प निकाल लिया है। अब हम इसे मिक्सी के जार में डालेंगे। जितना देखने में यह लाजवाब लग रहा है, जूस उससे भी कहीं ज़्यादा टेस्टी लगता है और बच्चे भी इसे पसंद से पिएंगे। तो अब हम मिक्सी के जार में सारे पल्प को डालेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे नींबू का रस। यहाँ हमारा एक दो बीज चला गया है, नींबू का बीज नहीं जाने दें। फिर डालेंगे हम इसमें ढेर सारी पुदीना की पत्ती। तो तरबूज तो मीठा होता है, इसलिए इसमें तीन से चार टेबल स्पून हम डाल रहे हैं चीनी और पाँच छः आइस क्यूब। और फिर डालेंगे हम इसमें काला नमक। इसे मिक्सी के जार में ग्राइंड कर लेंगे। आपके पास अगर स्टेनर है तो आप उसमें छान सकते हैं इसे। न, हमारे पास ये है जाली वाला बर्तन, तो हम इसी में छान लेंगे और आसानी से हमारा बीज निकल जाएगा। जो बचा हुआ पल्प अगर हमारा है, आप इसे फिर से मिक्सी के जार में डालकर ग्राइंड कर सकते हैं। तरबूज का जूस हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे ग्लास में डालेंगे। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करें और बनाने में भी कोई झंझट नहीं है। आप इसे आइस आप आसानी से बना सकते हैं। तो अब हम इस गार्निश कर देंगे इसे पुदीना की पत्ती और तरबूज के पल्प से, और इसमें डालेंगे एक एक पुदीना की पत्ती। तो तरबूज का रस हमारा बनकर तैयार हो गया है। आप पिएं, अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करें। कमेंट में बताएं कि आपको हमारी वीडियो देखकर इस रेसिपी को बनाने में कितनी मदद मिली। Thank you.